नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में दोस्तों आज है संडे का दिन और संडे के दिन कुछ एक ऐसा टॉपिक होना चाहिए जो आपके काम आए अगर आप इस सेर बाजार में निवेश कर रहे हो तो कुछ चीज़े ऐसी होती है जो आपको हमेशा याद रखनी चाहिए और साब बड़े बड़े निवेशक क्या कह रहे है इस समय बाजार को लेकर वो सारी चीज़े आपको पता ही होनी चाहिए अगर आप शेर बाजार में निवेश कर रहे हो तो देखे एक वीडियो अभी इंस्टाग्राम पे लोड किया है वार्ने बॉफट जी ने और उसकी क्लिप बहुत से लोगों ने देखी है और बहुत से कमेंट्स मैसिज मेरे पास भी आये है वो वीडियो और वार्ने बॉफट जी की पूरी क्लिप मैंने अपने टेलेग्राम चैनल पे लगा दी है हिंदी और इंग्लिस में आप जाके उसको देख सकते हैं देखो दोस्तों जब भी कोई इतने बड़े निवेशक कोई बात कहते हैं तो उनकी बात में दम होता है और निवेशक उनकी बात को बहुत साहब तवज्जो देते हैं तो हमेशा अगर कोई बाड़ने बफ़ट साथ ऐसे मोहल में बात कहते हैं कि बजार में अगर गिरावट हो रही हो आप देखी रहे हैं बजार का हल की बजार में कितनी गिरावट है बाड़ती बजारों पे क्या बलकि 20 के शेर बजारों पे दवाब देखा जा रहा है और इंफलेशन उसमें से टॉप मुद्धा है रेट हाई को रहे हैं गिरावट हो सकती है 50% से ज्यादा की गिरावट हो सकती है तो दोस्तों आज इसी बात पर करेंगे चल्चा अपने आज के इस वीडियो में अब कर देखो दोस्तों हमेशा याद रखो कि चब भी कोई बड़े निवेशक या कोई बड़े अर्थ सास्त्री कुछ बात कहें तो उनको हमेशा फॉलो गरना चाहिए रस्पेक्ट करनी चाहिए वो इतने बड़े निवेशक हैं साब हम तो कुछ भी नहीं हैं उनके सामने जब वो बाते कहते हैं तो हम भी उनकी बातों को बड़ा तबज़ो देते हैं बड़े आदर से उनकी बाते सुनते हैं रास्पेक्टफुली उनकी बाते सुनते हैं और आपको भी सुननी चाहिए बहुत सारे वीडियोज हैं यूटूब पे आप जाके उनको देखिए आपकी काम आएंगे आपकी जिन्दगी में काम आएंगे अगर आप शेयर बाजार में निवेश करते हो तो उन्होंने रिसेंटली इस वीडियो में कहा है कि सेयर बाजार में सहाब 50% से 50% से ज़्यादा की गिरावट हो सकती है यही उनकी इस वीडियो का मुख्छे पॉइंट है दूसरो पॉइंट है उन्होंने कहा है कि जो उधार का पैसा इस बाजार में लगा रहे है न वो सहाब दिक्कत परसानी में रहेंगे और वो बरबाद भी हो सकते हैं सही बात है हमेज़ा अपनी किलास में मैं आपको बताता रहा हूं कि कभी भी इस बाजार में जितनी आपकी चंदर है उतने पैर फिलाओ जितनी आपकी चंदर है आप पे अगर दस जार है ट्रेटी मत करो इंवेस्टमेंट करो अच्छे स्टॉक में पैसा लगाओ इस टॉक घबराऊ मत आपने सही स्टॉक को सही लेवल पे पकड़ाया अगर वहां से वो गिर गया तो इसमें आपकी गलती नहीं है अगर स्टॉक को आपने सही रेट पे पकड़ाया अगर वो स्टॉक वहां से नीचे गिर गया है तो इसमें आपकी है लेकिंग यह अमूमन इन स्टॉक में होता है दोस्तों जो और बोड गैटिकरी की होते हैं बहुत ऊपर चले जाते हैं पबललिक अफवाऊं पे ध्यान देके तो उनकी स्टॉक को बाय कर लेती है और फिर यह जब गरते हैं तो फिर साहव आप जानते हैं हालत क्या होती है तो यही कहना है बांडे बफर जी का पचास परसेंट का जो इंडिकेशन वो दे रहे हैं वो उन इस टॉक में दे रहे हैं जो अनाब सलाप रैली कर गए हैं जिनके फंडामेंटल बहुत पूर हैं खराब है कंपनी का मैनेजमेंट कंपनी में किस कहां पर आप पैसा लगा रहे हूं मैनेजमेंट कैसा है उसकी देने की नियत है या नहीं है कंपनी करती क्या है उसके प्रोडेक्ट की डिमांड है या नहीं है बस अफवाई आई कि खरीद लो खरीद लिया और साफ फिर जब वो गिरा और फिर साफ सारा पैसा डूब गया यही तो वो कहना चाहरे हैं वो कहना चाहरे हैं कि आप ऐसे स्टॉक से दूरी बना के रखिए कि जिसमें साफ पचास परसेंट से ज़्यादा की गिरावट हो सकती है ऐसे स्टॉक बताएं उन्हें देखो दोस्तों जो भी अच्छी कमपनी होती है अगर वो गिर गई तो घबराना नहीं चाहिए वो कमबेक ज़रूर करेगी और बहुत तेजी के साथ कमबेक करेगी और नहीं तो साफ बोनस इस प्लेट डिविडेंट के रूप में आपको कुछ ना कुछ मिलता ज़रूर रहेगा अच्छी कमपनियों की में बात करा रहा है बारने पफ़र जी का इंडिकेशन भी बिल्कूर इसी तरफ है खराब कमपनियों पे उपर के लेवल पर अगर आप फसोगे तो वो स्टोक इतना गिरेंगे कि आप जिंदिगी बर उनके साथ बढ़ने का इंतजार करोगे पूरी जिंदिगी गुजर जाएगी लेकिन वो स्टोक नहीं बढ़ेंगे येई चीज तो सब बताईए उन्होंने अपने वीडियो किलिप में जाके वीडियो किलिप देखिए उसके हाइलाइट्स को समझेै जो हाइलाइट्स मैंने नोट्स करेें बीजानक करिये उन चीज़ों आप सेथिक्षार का पैसा पिस बजार में मत लगाईए Expensive Overbought Category के जो stock है उनकी तरफ बिलकुल ध्यान मत दीजे आपने देखा होगा Maximum portfolio हमारा हाली है और हमारे पास जो stock है जो साब या तो अच्छे खासी गिरावट हो चुकी है या फिर बहुत आकरसक valuation पे थे Nifty का stock हमारे portfolio में नहीं है हाँ कुछ है कि stock की में बात नहीं करता जैसे SBI हो सकता है हमारे पास नीचे के level पे है NTPCA और BPCL हमारे पे नीचे के level का है मैंने कहा ना अगर stock का price हमने नीचे के level पे ले रखा है तो गवराने वाली कोई बात नहीं है सभी company'ों में growth story है उपर के level पे हम किसी भी stock में फसे नहीं है बाजार गिर रहा है कोई दिकत परसानी वाली बात नहीं है गिरावट हो रही है होगी अभी आगे भी रहेगी क्योंकि sentiment अभी weak है sentiment weak है FIA की weak वाली inflation का top rate hike हो रहे है आपको देखी रहे होंगे सब जितने में bank है central bank है वो सब rate hike कर रहे है inflation को लेकर condition आप देखी रहे हो स्रिलंका भारण स्रिलंका नेपाल मंगला देश बहुत से छोटी-छोटी देशों की आनत आप जानते ही हो रश्य ये उक्रेन के कारण खाद जो समस्या है उसकी जो उत्पन होई है खास समस्या उसको आप जानी रहे हो देखी रहे हो inflation इसलिए top पे है root price कहां जा रहे है तो इन चीजों को थोड़ा समझना चाहिए ये चीज़े heavy रहेंगी बजार और यही चीजों को indicate कर रहे है हमारे बाणने buffer साब ऐसा ना हो कि आप कोई ऐसा stock अफवा में खरीद ले जो साब top पे खड़ा हो और फिर साब जब वो गिरे तो आपकी आधी capital सुहा हो जा और फिर आप उसके इंतजार करो उसके बढ़ने का और वो rate कभी नहीं आए उनका मकसद डराना नहीं है वार्ने वफट जी का मकसद दराना नहीं है कि आप लोग शेर बजार में निवेशी ना करो गिरावट एक opportunity होती है अच्छे stock को बाय करने के उनका कहना यह है कि आप high value के stock पे बाय मत करो बजार गिरेगा बढ़ेगा बजार का नियम है तो ऐसे stock से दोरी बना के रखो उधार का पैसा बिलकुल इस बाजार में मत लगाओ निवेशक हो तो थोड़ा लंबी अबदी का निवेश सोचो कहीं पर भी अगर आप निवेश किया हुआ है तो थोड़ी लंबी अबदी का निवेश आपको करना चाहिए सोचना चाहिए इस समय अगर बाजार में आप stock buy करते हो तो ऐसा नहीं है कि recently कली आपका stock अच्छा खासा return आपको देदेगा तो थोड़ा सा समय दीजिए इंतिजार करिए और बाजने बफ़र्ट आपकी ये पांडे बफ़र्ट साब की बहुत सारी वीडियोज हैं उन्हें देखिए मेरे से कुछ पूछना हो तो मुझसे contact कर सकते हैं description में सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी mkmfs को join करिए और साब मेरे टेलिग्राम को भी आप जोइन करके वहां से भी अच्छे अच्छी जानकरी प्राप कर सकते हैं और मुझे आगे दीजे फाइनली आज का ये वीडियो समनात करने की especially आज market updates का वीडियो मुझे बनाना था लेकिन बाजार में मैंने आपको बता दिया बाजार में कुछ है नहीं FIA की सेल इंफलेशन टॉप है रेट हाई हो रहे हैं ये सारी चीज़ें चल लही है और ये मैंने कई बार आपको बता रखी हैं रोज अपने market preview के जो वीडियो जाता है मैं मेरा सुबे के समय टेलिग्राम चैनल पर ओलेडी डिसकस करता ही रहता हूँ तो मैंने सुचा कोई एक नई जानकारी आपके लिए लेकिया हूँ कि कोई अगर बड़े निवेशक कोई बात कह रहे हैं तो वो आप तक मैं सोशल मीडिया के द्वारा आपके पास पहुंचाओं तो बार्णे मोपट चीर की ये बड़ी बात थी उन्होंने चेतावनी भरे सब्दों में कहा है कि आने वाले समय में आप एक अच्छी गिरावट देख सकते हो तो अगर ये बात उनकी सही होती है तो डेफिनेटली जो स्टॉक टॉप पहे है वो ओंधे मूग गिरेंगे तो ऐसे स्टॉक से समय रहते आपको आगा होना चाहिए और समय रहते आपको उन स्टॉक को छोड़ देना चाहिए और अपनी कैपिटल को विड्राव करके किसी अच्छे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिसकी ग्रोथ स्टॉरी हो ग्रोथ स्टॉरी कैसे अइडेंटिफी करते हैं वो सारी चीजे मैं आपको अपनी क्लास में बताता रहता हूँ फाइनली मुझे आज का वीडियो समात करने की आगे दीजिए नेक्स वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात तब तक इंतिसार फाइनली नमस्कार